हाँ एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं बर्लिन की कांग्रेस 1878 to congress of berlin 1878। तो ये हिस्ट्री की बुक है, सेकंड चैप्टर है, BA6th semester में है आप, हिस्ट्री की बुक है आपके पास, तो आपके लिए है वीडियो। फर्स्ट चैप्टर नव साम्राज्यवाद न्यू इंपीरियलिज्म हमने ऑलरेडी कवर कर लिया है। सिलेबस में क्या आएगा क्या नहीं आएगा ये भी ऑलरेडी कवर कर लिया है, आपने नहीं देखा है प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर देखिए, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इसका मतलब क्या होता है, इस जो चैप्टर का नाम है इससे। बर्लिन क्या है, हमारा कैपिटल है। किसका कैपिटल है बर्लिन? जर्मनी, जर्मनी का है। किसका कैपिटल है बर्लिन? जर्मनी का। तो मैं आपको मैप पे शो कर देती हूँ ताकि आपको समझना ईजी हो जाए। हमारा जो जर्मनी है यहाँ पर है, ठीक है, यहाँ पे ये हमारा जर्मनी है और जर्मनी की कैपिटल क्या है? बर्लिन। जैसे इंडिया की कैपिटल दिल्ली है वैसे ही जर्मनी की कैपिटल क्या है? बर्लिन है। तो बर्लिन की कांग्रेस के बारे में पढ़ेंगे हम और बर्लिन की संधि। बर्लिन की संधि क्या थी? बर्लिन में एक सम्मेलन हुआ था यूरोपियों का, वहाँ पे पूर्वी समस्याओं का समाधान निकाला गया था। हम उसी को क्या कहते हैं? बर्लिन की संधि 1878। अब हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्वेश्चंस पढ़ लेते हैं कि आपके एग्ज़ाम में किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे ताकि आपको भी ईजी रहे। पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। सब सारे क्वेश्चंस अलग-अलग तरीके से दिए लेकिन सबका मतलब एक है। जहाँ पर आपको बर्लिन के बारे में आ जाए आपको वहाँ पे बर्लिन के बारे में लिखना है। तो बर्लिन की कांग्रेस के लिए जिम्मेदार परिस्थितियों का वर्णन करो। बर्लिन कांग्रेस के निर्णयों का पक्ष और विपक्ष में तर्क भी दो। तो बेसिकली यहाँ पे बर्लिन की कांग्रेस के बारे में बताना है। बर्लिन की कांग्रेस के लिए उत्तरदायी हालातों पर चर्चा करो, राइट। बर्लिन सम्मेलन 1878 के लिए उत्तरदायी परिस्थितियों का वर्णन कीजिए। तो जहाँ पे भी आपको बर्लिन सम्मेलन, बर्लिन की कांग्रेस के बारे में पूछा जाए, आपको क्या लिखना है? आपको पहला पॉइंट लिखना है रूस तुर्की युद्ध, फिर इसकी क्या घटनाएं थी, फिर इसकी संधि थी सैन स्टेफिनो की संधि। तीसरा पॉइंट। चौथा पॉइंट मैं आपको बताती हूँ। चौथा पॉइंट आपको लिखना है बर्लिन की संधि और बस। आपके पास ये चार पॉइंट है। इस चार पॉइंट को आपको पढ़ना अच्छे से, ये आपका चैप्टर कवर हो जाएगा, ठीक है। बहुत छोटा चैप्टर है। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन हमने रीड कर ही लिया है, अब हम आंसर रीड करते हैं। रूस तुर्की युद्ध के बारे में हम पढ़ेंगे। यहाँ पे जो बेसिकली रूस तुर्की युद्ध और बर्लिन की संधि का वर्णन ही दिया गया है इसमें, ठीक है। तो पहले हम रूस तुर्की युद्ध के बारे में पढ़ते हैं। रूस तुर्की युद्ध के कारण, घटनाओं तथा परिणामों का वर्णन इस प्रकार से है। अब हम रूस तुर्की युद्ध के बारे में पढ़ रहे हैं तो क्या कारण थे, कौन कौन सी घटनाएँ हुई और क्या क्या परिणाम हुए। ठीक है, क्या क्या परिणाम निकले। तो रूस तुर्की युद्ध में हम ये तीन चीज़ पढ़ेंगे। ठीक है, हम स्टार्ट करते हैं पहला पॉइंट से। हर्ज़ेगोविना तथा बोस्निया में विद्रोह। विद्रोह आपको पता है लड़ाई, तो हर्ज़ेगोविना तथा बोस्निया में विद्रोह हुआ, उसके बारे में हम पढ़ते हैं। हर्ज़ेगोविना हर्ज़ेगोविना तथा बोस्निया की ईसाई जनता तुर्की के सुल्तान के अत्याचारी तथा अयोग्य शासन से बड़ी असंतुष्ट थी। क्या है जो हर्ज़ेगोविना और बोस्निया है, यहाँ पे ईसाई जनता रहती थी और तुर्की के अत्याचारों से वह बहुत असंतुष्ट थी। उन्हें न तो धार्मिक स्वतंत्रता प्राप्त थी और न ही उनकी आर्थिक दशा अच्छी थी। किसकी? ईसाई की। ना ही स्वतंत्रता अच्छी थी, ना ही धार्मिक स्वतंत्रता, ना ही आर्थिक दशा अच्छी थी। उन्हें भारी कर देने पड़ते थे। कृषक वर्ग तुर्की ज़मींदारों तथा सामंतों के अत्याचारों से पीड़ित था। ठीक है, जो ईसाई लोग थे उनको भारी कर देना पड़ता था और जो तुर्की ज़मींदार थे उनके अत्याचारों से ही पीड़ित थे। ईसाई जनता में अब तक राष्ट्रीय भावना जागृत हो गई। जुलाई 1875 में ई को हर्ज़ेगोविना तथा बोस्निया के ईसाई लोगों ने विद्रोह कर दिया और किसी भी प्रकार का कर देने से इनकार कर दिया। ठीक है, शीघ्र ही उन्होंने सुल्तान के विरुद्ध शास्त्र शस्त्र उठा लिया। सर्बिया तथा मॉन्टेनेग्रो के लोगों ने भी उनका साथ दिया। सुल्तान ने इस विद्रोह को कुचलने के लिए तुरंत अपनी सेना हर्ज़ेगोविना तथा बोस्निया भेज दी। ठीक है, सुल्तान ने क्या भेज दी? हर्ज़ेगोविना तथा बोस्निया भेज दी। फिर नेक्स्ट है अंडरासी नोट। कुछ यूरोपीय शक्तियों ने हर्ज़ेगोविना तथा बोस्निया के लोगों को संतुष्ट करने तथा विद्रोह को समाप्त करवाने के लिए प्रयत्न आरंभ किए। ये शक्तियाँ थी ऑस्ट्रिया, रूस तथा जर्मनी। उन्होंने आपस में मिलकर एक योजना तैयार की जो अंडरासी नोट के नाम से प्रसिद्ध है। क्या जो ऑस्ट्रिया, रूस तथा जर्मनी है, इन्होंने मिलकर एक योजना तैयार की जिसको क्या कहा गया? अंडरासी नोट कहा गया। इस नोट में ये बातें कही गई कि बोस्निया तथा हर्ज़ेगोविना के लोगों को पूर्ण धार्मिक स्वतंत्रता दी जाए। दूसरा पॉइंट कहा गया, लोगों पर लगे अनुचित कर समाप्त किए जाए। तीसरा पॉइंट कहा गया, कृषि की दशा को सुधारा जाए। चौथा पॉइंट था, इन राज्यों से प्राप्त आय को इन्हीं प्रांतों के लोगों की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए खर्च किया जाए। यूरोप की लगभग सभी प्रमुख शक्तियों ने इस नोट की स्वीकृति के दे दी। तुर्की के सुल्तान ने भी इस पत्र की लगभग सभी बातें स्वीकार कर ली, लेकिन खुद विद्रोहियों ने इस पत्र को स्वीकार नहीं किया। ठीक है, सभी ने स्वीकार किया लेकिन विद्रोह ने स्वीकार नहीं किया। नेक्स्ट है बर्लिन स्मृति पत्र।
अंडरासी नोट की असफलता के बाद बोस्निया तथा हर्जेगोविना के विद्रोह ने उग्र रूप धारण कर लिया। इस विद्रोह के कारण इन राज्यों में जनजीवन असुरक्षित हो गया। इस राज्य के हजारों लोग अपने घर बार छोड़कर पड़ोसी राज्य में चले गए। इस प्रकार शरणार्थियों की एक नई समस्या उत्पन्न हो गई, जिसने यूरोपीय शक्तियों को पुनः सोच विचार के लिए विवश कर दिया। उन्होंने लड़ाई बंद करवाने के लिए फिर से एक योजना तैयार की, जो बर्लिन स्मृति पत्र के नाम से प्रसिद्ध है। इसमें कहा गया कि दो महीने के लिए युद्ध विराम कर दिया जाए ताकि इस अवधि में शरणार्थियों को वापस अपने घरों में लाया जा सके। युद्ध विराम के समय तुर्की के सैनिकों को कुछ निश्चित स्थानों पर ही रहना था और विद्रोहियों को अपने शस्त्र अपने ही पास रखने थे, लेकिन इंग्लैंड के विरोध के कारण यह स्मृति पत्र लागू किया ना जा सका। ठीक है, अब हम नेक्स्ट देखते हैं अलेक्जेंडर द्वितीय की नीति, the policy of Alexander second. Crimea के युद्ध में पराजित होने के कारण रूस के जार निकोलस प्रथम के गौरव को बहुत भारी धक्का लगा था, परंतु अब निकोलस प्रथम का उत्तराधिकारी अलेक्जेंडर द्वितीय देश पर लगे इस कलंक को धोना चाहता था। इसी कारण पहले तो उसने देश में आवश्यक प्रशासनिक सुधार करने चाहे, लेकिन इस ओर असफल रहने पर उसने अपना साम्राज्य विस्तार करने का प्रयास किया। अंततः उसने अपने ध्यान बल्कान क्षेत्र में रूस के प्रभाव को बढ़ाने की ओर लगाया। नेक्स्ट पॉइंट है बल्गारिया का विद्रोह हुआ। ठीक है, रिवोल्ट इन बल्गारिया। इस समय बल्गारिया की जनता ने भी सुल्तान के अत्याचारपूर्ण शासन के विरुद्ध विरोध कर दिया। विद्रोहियों ने तुर्की के कुछ अधिकारियों की हत्या कर दी। सुल्तान ने विद्रोहियों का दमन इतनी कठोरता से किया कि सारे यूरोप में हाहाकार मच गया। बारह हजार से भी अधिक नर नारियों तथा बालकों की मौत के घाट उतार दिया गया। पैंसठ गांव जलाकर राख कर दिए गए। इन अमानवीय अत्याचारों का समाचार सुनकर समूचा यूरोप कांप उठा। यूरोप की जनता सुल्तान की निरंकुशता पर अंकुश लगाने की मांग करने लगी। इंग्लैंड के विरोधी दल के नेता ग्लेडस्टोन ने स्थान स्थान पर जोशीले भाषण देने आरंभ कर दिए। उसने कहा, तुर्की को उस क्षेत्र में हमेशा के लिए निकाल दिया जाना चाहिए जिसे उसने उजाड़ डाला है और अपवित्र कर दिया है। ग्लेडस्टोन ने यह भी कहा कि यूरोप से तुर्की का बोरिया बिस्तर बांध दिया जाना चाहिए, परंतु इंग्लैंड का तत्कालीन प्रधानमंत्री लॉर्ड डिजरेली मौन रहा। इसका कारण यह था कि वह तुर्की को दुर्बल नहीं देखना चाहता था। ठीक है, नेक्स्ट है कुस्तुनतुनिया कॉन्फ्रेंस और युद्ध की घोषणा। अंत में यूरोप के कुछ देशों के प्रतिनिधि कुस्तुनतुनिया में इकट्ठे हुए और उन्होंने सुधारों की एक सूची तैयार करके सुल्तान के सम्मुख रखी। सुल्तान ने इन सुधारों के क्रियात्मक रूप देने से इनकार कर दिया। इंग्लैंड यद्यपि खुद एक ईसाई देश था तो भी उसने तुर्की के ईसाइयों के हितों की रक्षा करने के लिए कोई पग न उठाया। अंत में रूस उनकी सहायता के लिए आगे बढ़ा। उसने धर्म के नाम पर तुर्की के सुल्तान के विरुद्ध 24 अप्रैल 1877 के दिन युद्ध की घोषणा कर दी। तो हमारा ये था रूस तुर्की का युद्ध। अब हम इसकी घटनाएँ पढ़ते हैं। घटनाएँ, इवेंट्स। प्लेवना के स्थान पर दोनों पक्षों में भयंकर लड़ाइयाँ लड़ी गई। प्रथम तीन युद्धों में रूस की हार हुई। रोमानिया ने भी रूस का साथ दिया। उसकी सहायता पाक रूस ने पराजित होकर भी युद्ध जारी रखा। आखिरकार 10 दिसंबर 1877 की प्लेवेना की लड़ाई में सुल्तान पराजित हुआ। इस विजय के बाद रूस ने एड्रियानोपल पर अधिकार कर लिया। फिर वह कुस्तुनतुनिया की ओर बढ़ा। सुल्तान की स्थिति बड़ी दयनीय हो गई। विवश होकर उसने 3 मार्च 1878 के दिन रूस के साथ एक संधि कर ली। यह संधि इतिहास में स्टैन सैन स्टेफनो की संधि के नाम से प्रसिद्ध है। अब हम इस संधि के बारे में पढ़ते हैं कि सैन स्टेफनो की संधि में क्या शर्तें लिखी गई थी। सैन स्टेफनो की संधि की मुख्य शर्तें निम्नलिखित थी। तुर्की ने सर्बिया, मांटेनेग्रो और रोमानिया की पूर्ण स्वतंत्रता स्वीकार कर ली। ठीक है, उन्हें कुछ और प्रदेश भी दिए गए। बल्गारिया को स्वशासन का अधिकार प्रदान किया गया। उसके राज्य का विस्तार भी किया गया। इसका क्षेत्र डेन्यूब नदी से एजियन सागर तथा काला सागर से अल्बानिया तक विस्तृत था। सुल्तान ने बोस्निया, हर्जेगोविना और आर्मेनिया में शासन सुधार करने की मांग स्वीकार कर ली। तुर्की ने रूस को क्षतिपूर्ति के रूप में भारी धनराशि दी। उसने आर्मीनिया के कुछ प्रदेश तथा दोब्रुजा का प्रदेश भी रूस को देना स्वीकार किया। तुर्की ने डेन्यूब के तट पर स्थित अपने किलों को तोड़ना स्वीकार कर लिया। सुल्तान ने संधि के तीन महीने बाद यूरोप को खाली करना तथा छः महीने बाद एशिया को खाली करने का स्वीकार कर लिया। ठीक है, नेक्स्ट पढ़ लेते हैं हम। सर्बिया को नीस और मिट्रोवित्सा के प्रदेश दिए गए। इसके अतिरिक्त उसे एड्रियाटिक के तट पर भी कुछ प्रदेश प्राप्त हुए।
बोस्निया और हर्जेगोविना को रूस और ऑस्ट्रिया के नेतृत्व में रखा गया। सुल्तान ने उस सभी विद्रोहियों को क्षमा कर दिया जिन्होंने उसके विरुद्ध विद्रोह में भाग लिया था। सैन स्टेफनो की संधि में बल्कान में तुर्की का प्रभाव बहुत कम हो गया, जबकि रूस का प्रभाव बढ़ गया। इंग्लैंड और ऑस्ट्रिया रूसी प्रभाव से खुश नहीं थे। इन दोनों का कहना था कि पूर्वी समस्या का संबंध केवल रूस और तुर्की से ही ना होकर यूरोप के सभी देशों से है। अंततः संधि पर यूरोप के सभी प्रमुख राज्यों के सम्मेलन में पूर्ण विचार किया जाना चाहिए। रूस संधि पर पूर्ण विचार के लिए तैयार न हुआ। इस पर इंग्लैंड ने रूस को युद्ध की धमकी दी। इंग्लैंड को युद्ध के लिए तैयार पाकर रूस ने सैन स्टेफनो की संधि को पूर्ण विचार हेतु यूरोपीय शक्तियों के सम्मुख रखने के लिए सहमत हो गए। अब हम पढ़ेंगे ट्रीटी ऑफ बर्लिन। बर्लिन की संधि क्या थी, ठीक है, बहुत इजी है ये। जर्मन चांसलर बिस्मार्क की अध्यक्षता में बर्लिन में यूरोपीय राज्यों का एक सम्मेलन हुआ। मैंने आपको बताया था ना, बर्लिन में क्या हुआ, यूरोपीय राज्य थे, उनका एक सम्मेलन हुआ। किसकी अध्यक्षता में? German chancellor Bismarck. इसमें पूर्वी समस्या पर नए सिरे से विचार करके एक संधि पर साइन किए गए, जिसे बर्लिन की संधि कहते हैं। इस संधि पर 13 जुलाई 1878 को हस्ताक्षर हुए। ठीक है, बर्लिन सम्मेलन में यद सभापति का आसन बिस्मार्क ने ग्रहण किया था। फिर भी शुरू से अंत तक सम्मेलन में इंग्लैंड के प्रधानमंत्री डिजरेली का ही प्रभाव छाया रहा। बर्लिन की संधि की शर्तें इस प्रकार है। बर्लिन की क्या क्या संधि थी हम वो पढ़ेंगे और इसका महत्व पढ़ेंगे। तो बर्लिन की संधि में आपको पहले डेफिनेशन बताना है, उसकी क्या क्या शर्तें थी, फिर बर्लिन संधि का महत्व, इसके कुछ पॉइंट्स है, चार पॉइंट्स I think, तुर्की का विघटन एंड ये सेकंड थर्ड फोर्थ पॉइंट ये रहा। बहुत ईजी शर्तें पढ़ लेते हैं क्या थी बर्लिन की संधि में। बर्लिन की संधि ने पूर्वी समस्या का हल इस प्रकार से किया। सर्बिया, मांटेनिग्रो और रोमानिया पर तुर्की से तुर्की सॉरी रोमानिया पर तुर्की से तुर्की रोमानिया पर से तुर्की का अधिकार समाप्त कर दिया गया। इन तीनों राज्यों को पूर्ण स्वतंत्रता राज्य की मान्यता दी गई। जो सर्बिया और मांटेनिग्रो और रोमानिया थे, ये राज्य स्वतंत्र हो गए तुर्की से। रोमानिया को स्वतंत्र राज्य स्वीकार कर लिया गया। रूस से दोबरुजा का प्रदेश लेकर रोमानिया को दे दिया गया। इसके बदले से रोमानिया से बसाबिया का प्रदेश लेकर रूस को दे दिया गया। ठीक है, सैन स्टेफनो की संधि द्वारा विस्तृत बल्गारिया राज्य के तीन भाग कर दिए गए, मैसेडोनिया, पूर्वी रोमालिया तथा बल्गारिया।
मैसेडोनिया पर तुर्की का पूर्ण आधिपत्य माना गया। दूसरे भाग पूर्वी रोमेलिया को सुल्तान के नाममात्र अधीनता में रखा गया। तीसरे प्रदेश बल्गारिया को पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्त कर दी गई। ठीक है। बोस्निया तथा हर्सेगोविना के प्रदेश नाम पात्र के लिए तुर्की के अधीन रखे गए, लेकिन उनका शासन अधिकार ऑस्ट्रिया को दिया गया। बास्फोरस और डार्डेनल्स नामक जल मार्गों को सभी देशों के जंगी जहाज़ों के लिए बंद कर दिया गया। इंग्लैंड ने एक गुप्त समझौता करके साइप्रस पर अधिकार कर लिया। ऑस्ट्रिया की सर्बिया तथा मांटेनिग्रो के बीच के प्रदेश में सेना रखने का अधिकार मिल गया। तो ये हमारी क्या थे, बर्लिन की कुछ शर्तें, बर्लिन की संधि में कुछ शर्तें थी। अब महत्व की बात कर लेते हैं हम। बर्लिन की संधि एक विचित्र चित्र प्रस्तुत करती है। इसमें जहाँ एक और तुर्की की विशालता कम होती दिखाई देती है, वहाँ दूसरी ओर ऑस्ट्रिया और इंग्लैंड की भूख के भी दर्शन होते हैं। संधि का गहन अध्ययन करने से निम्नलिखित बातें स्पष्ट होती है। पहली, तुर्की का क्या हुआ, विघटन हुआ। तुर्की मतलब टुकड़ों में बट गया, ये है इसका मतलब। इंग्लैंड सदा तुर्की की स्थिरता का पक्षपाती रहा था। जब कभी भी बल्कान प्रदेश में किसी ने आक्रमण किया तभी इंग्लैंड ने हस्तक्षेप किया। इंग्लैंड तुर्की का विघटन होते हुए कभी नहीं देखना चाहता था। सभी बड़ी शक्तियों ने पेरिस की संधि में तुर्की की एकता बनाए रखने का प्रण किया था, परंतु बर्लिन की संधि में उन्होंने खुद तुर्की की एकता का गला घोंट दिया। सर्बिया, रोमानिया तथा मांटेनिग्रो स्वतंत्र घोषित कर दिए गए। बल्गारिया केवल नाममात्र ही तुर्की के अधीन रह गया। ऑस्ट्रिया तथा इंग्लैंड ने भी तुर्की के कुछ प्रदेश छीन लिए थे। इस प्रकार बर्लिन की संधि का उद्देश्य तुर्की से न्याय कराना नहीं था, करना नहीं था, बल्कि ऑस्ट्रिया और इंग्लैंड के हितों की रक्षा करना था। ठीक है। <clears throat> सेकंड पॉइंट देख लेते हैं, बल्कान राष्ट्र के हितों तथा भावों की अवहेलना। बर्लिन संधि में बल्कान राष्ट्र के भावों तथा हितों की अवहेलना की गई। जो कुछ किया गया वह बड़े देशों को ध्यान में रखकर किया गया। बोस्निया तथा हर्सेगोविना में रोलोव जाति के लोग रहते थे। इन प्रदेशों की इच्छा सर्बिया से मिलने की थी, क्योंकि सर्बिया में स्लोव लोग ही रहते थे। इतना कुछ होने पर भी ये दोनों प्रदेश ऑस्ट्रिया को सौंपे गए, सर्बिया को नहीं। इससे सर्बिया सर्बिया में रोष की लहर दौड़ गई। इसी प्रकार विशाल बल्गारिया का विभाजन करके ऑस्ट्रिया को अवश्य प्रसन्न किया गया, परंतु इससे बल्गारियन जाति के लोग बड़े क्रोधित हुए। यह कैसी संधि थी जिसमें न तो तुर्की की आवाज़ सुनी गई और न ही तुर्की के अधीनस्थ राष्ट्रों की। अंततः 1878 के बाद बल्कान में जो कुछ हुआ वह यूरोपीय राजनीतिज्ञों के नाम पर कलंक था। अब हम पढ़ते हैं सम्मानपूर्वक शांति। इंग्लैंड लौटने पर विशाल इंग्लैंड लौटने पर विशाल जनसमूह के सम्मुख डिजरेली ने कहा था, मैं सम्मान सहित शांति लेकर आया हूँ। जहाँ तक शांति का प्रश्न था, वह कुछ समय के लिए अवश्य स्थापित हुए, परंतु यह सौदा सम्मानपूर्वक हुआ था या नहीं, इस बारे में विभिन्न विचार प्रकट किए जा सकते हैं। डिजरेली का विचार था कि रूस की विस्तार नीति पर रोक लगा दी गई है, लेकिन यदि ध्यान से देखा जाए तो रूस काफ़ी फ़ायदे में रहा था। क्रीमिया के युद्ध में हुई उसके सभी हानियों की क्षतिपूर्ति हो गई, उसे बेसाराबिया मिला और वह काला सागर में भी अपने जहाज़ उतार सकता था। परिणामस्वरूप वह मध्य एशिया में अपने प्रदेशों का विस्तार करने लगा और उसकी सीमाएँ उत्तरी पश्चिम भारत को छूने लगी। इंग्लैंड रूस को निर्बल देखना चाहता था, परंतु वह पहले से अधिक सबल हुआ। वह तुर्की को सबल देखना चाहता था, लेकिन वह निर्बल हुआ और इंग्लैंड इस संधि को सम्मानजनक कहने का अधिकार नहीं था। भविष्य के लिए खतरा, डेंजर फॉर फ्यूचर। बर्लिन में एकत्रित राजनीतिज्ञों ने अनेक भूलें की। उन्होंने अपने हाथों से भविष्य के लिए खतरे के बीज बोए। आगे चलकर यह बीज प्रथम महायुद्ध का कारण बने। इस संबंध में थॉमसन महोदय ने कहा कि बर्लिन की संधि का शानदार परिणाम यह निकला कि इसने प्रत्येक शक्ति को असंतुष्ट कर दिया। वह पहले से अधिक चिंतित हो गई। अंतर्राष्ट्रीय तनाव समाप्त होने की अपेक्षा बढ़ गया। इस संधि में बिस्मार्क ने अपनी ओर से निष्पक्षता से काम लिया, लेकिन वह भी पक्ष लेने पर बाध्य हो गया। उसने ऑस्ट्रिया का साथ देकर रूस को नाराज़ कर दिया। रूस फ्रांस से जा मिला। इस तरह यूरोप उस विभाजन के बीज बो दिए गए थे जिसे हम द्विदलीय तथा त्रिदलीय समझौतों के नाम से पुकारते हैं। ठीक है, हम द्विदलीय और तथा त्रिदलीय समझौतों के नाम से पुकारते हैं। सच तो यह है कि बर्लिन की संधि की आधारशिला स्वार्थ पर रखी गई थी। इससे कुछ समय के लिए इंग्लैंड तथा ऑस्ट्रिया को लाभ अवश्य हुआ, लेकिन इस संधि ने यूरोप को प्रथम महायुद्ध के कगार पर ला खड़ा किया। तुर्की का हास्य और बल्कान राष्ट्रों की राष्ट्रीय भावनाओं पर का उपहास पूर्वी प्रश्न का संतोषजनक हल नहीं कहा जा सकता है। इतिहासकार ए जे पी टेलर का कथन है कि एक ऐसा समझौता जिसने न तो बाल्कन लोगों की परवाह की और न ही तुर्की लोगों की भावना की, कभी भी पूर्वी प्रश्न का संतोषजनक हल नहीं जुटा सकता था। ठीक है, तो हम ये कम, हमने ये कंप्लीट किया है। कुछ ना समझ आए तो आप प्लीज़ कमेंट में पूछ लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे यूरोप में कूटनीतिक घटनाएँ, diplomatic developments in Europe, Europe के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, आपने और वीडियोस देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.